Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे post operative care after the ear surgery, जो परहेज हैं सर्जरी के बाद यूजुअली जो यूज़ किए जाने चाहिए। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले उपयोगी वीडियोज़ की आपको जानकारी और नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, अपनी बॉडी में कोई भी सर्जरी के बाद कुछ पोस्ट ऑपरेटिव केयर्स हैं, कुछ सावधानियां हैं जो उस सर्जरी के लिए अपने को ज़रूरी हैं। ऐसे ही ईयर सर्जरी के बाद में भी कुछ जो है पोस्ट ऑपरेटिव केयर जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सर्जरी के बाद हर पेशेंट्स की बार बार फ़ोन्स आते हैं, क्वेरीज होती हैं, मेल्स आती हैं। इसलिए अपने को सर्जरी से पहले वो सारी चीज़ें जान लेनी चाहिए कि मेरे को मेरे कान की जो सर्जरी है उसके बाद में क्या परहेज और सावधानियाँ यूज में लेनी है। दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट बात, कोई भी सर्जरी के बाद या जैसे ईयर सर्जरी के बाद जो डॉक्टर ने आपको सेवन डेज़ की मेडिकेशंस दी हैं, फर्स्ट वो मेडिकेशंस आपको पूरी फॉलो करनी चाहिए। बहुत बार देखने को मिलता है कि जब पेशेंट आता है, साहब ये मेरे को गर्मी कर गई थी, ये मेरे को रिएक्शन कर गई थी। दोस्तों, अगर किसी मेडिसिन से आपको रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है तो आप जो हेल्पलाइन नंबर है, आपका जो हॉस्पिटल का जो कॉन्टैक्ट नंबर है, उस पर कॉल करके उसको आप चेंज करा सकते हो, उसका साल्ट रिप्लेसमेंट करा सकते हो, लेकिन उसको आपको जो है वो बंद नहीं करना है। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट प्रिकॉशंस और इम्पोर्टेंट थिंग दोस्तों, ईयर सर्जरी के बाद जो है वो ईयर के ऊपर एक ड्रेसिंग की जाती है, जिसको हम मैस्टॉइड ड्रेसिंग कहते हैं, जिससे जो अपन ने चेंजेज किए हैं उसकी प्रोटेक्शन के लिए। दोस्तों, सबसे पहले जो आपकी जो ईयर ड्रेसिंग है वो आपकी जो है चिकित्सक के अकॉर्डिंग या तो सात दिन या दस दिन, उसको बीच में एक तो ड्रेसिंग चेंज कराने की ज़रूरत नहीं होती है। सेकंड, ये जो ईयर पे जो ड्रेसिंग होती है, बहुत बार इस ड्रेसिंग के कारण अपना जिस ईयर के तरफ अपनी सर्जरी होती है उसकी आँख पे या आईब्रो पे इडिमा यानी स्वेलिंग आ जाती है और पेशेंट्स को क्या है, बहुत बार टेंशन हो जाती है कि सर्जरी के बाद आँख में भी प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों, यह एक कॉमन फिनोमेना है। जो ईयर की जो ड्रेसिंग होती है उसके जो है प्रेशर के कारण आँख पे स्वेलिंग आ जाती है, तो आपको कतई उसके लिए घबराना नहीं है। अगर फिर भी आपको स्वेलिंग ज़्यादा है तो उसमें जो है आपको जो ड्रेसिंग है उसको ब्लेड से ज़रा सा आपको ढीला कर लेना होता है, या आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो हॉस्पिटल में आप दिखा सकते हो, बाकी अमूमन ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ती। थर्ड, रिगार्डिंग द ड्रेसिंग, ये जो ड्रेसिंग है ये सेवन डेज़ बाद ही अपने को हटाते हैं और ईयर के अंदर ये जो ड्रेसिंग है इसके अंदर आपको बहुत बार हल्का फुल्का ईचिंग और अंदर जो है आपको ऐसे टप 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 इस टाइप की साउंड्स आना और अंदर ऐसा आपको लगता है कि आपको कुछ अंदर ही अंदर ईयर में क्रॉलिंग कर रहा है या कुछ चल रहा है, क्योंकि इस सर ये जो ड्रेसिंग होती है इसके नीचे अंदर कान में जेल फॉर्म लगाया जाता है।
थर्ड इम्पोर्टेंट थिंग दोस्तों, जब ड्रेसिंग रिमूव कर दी जाती है उसके बाद आपको क्या परहेज़ करना है कि ड्रेसिंग रिमूव करने के बाद अगर आपको जो है वो आपका जो ईयर की सर्जरी अगर आप पोस्ट ओरल रूट से हुई है, पीछे से अगर आपको ईयर की जो सर्जरी हुई है तो उसमें क्या है आपको पीछे थोड़ा सा पानी से परहेज करना है। ड्रेसिंग ओपन होने के दो या तीन दिन बाद चिकित्सक के आदेश अनुसार आपको जो है पानी आप लग सकता है, बट उसमें बहुत तेज़ ऐसे आपको उसको रब नहीं करना। अगर आपका जो है सर्जरी एंडोरल मेथड से यानी एंडोस्कोपिक मेथड है, पीछे से आपके इंसिजन या ईयर ओपन नहीं हुआ है, उसमें पीछे से पानी का कोई परहेज नहीं है, क्योंकि कान की सर्जरी दो तरीके से होती है, पीछे से पोस्टोरल और एक एंडोरल और एंडोस्कोपिक रूट। एंडोस्कोपिक जो रूट है उसमें यूजुअली क्या है, पीछे जो परहेज है वो नहीं रखना होता। दोस्तों अदर इम्पोर्टेंट थिंग, चाहे पोस्टोरल रूट से होता है चाहे आगे वाले रूट से होता है, ईयर में जब बैंडेज हटा दी जाती है तो नहाने से पहले कान के अंदर आपको एक कॉटन लेना है। उस कॉटन को नारियल या सरसों के तेल में डिप करके स्क्वीज करके नहाने से पहले कान पे डांट लगानी है, नहाने के बाद हटाना है। 24 आवर्स कॉटन नहीं लगाना। बहुत सारे पेशेंट सारे दिन भर कॉटन लगाते हैं, ऐसा अपने को नहीं करना है। बहुत सारे लोग ड्राई कॉटन लगाते हैं, ऐसा अपने को नहीं करना है, क्योंकि ड्राई कॉटन पानी को एब्जॉर्ब करता है, इसलिए उसको वैसलीन में, कोकोनट ऑयल में, सरसों के तेल में जो भी है वो आपको लगाना है। सो दोस्तों ये है इम्पोर्टेंट जो है सावधानियाँ आपको यूजुअली। दूसरा, आपको खान पान में क्या लेना है। दोस्तों सर्जरी के जब पोस्ट ऑप दो या तीन बाद जब पेशेंट डिस्चार्ज होता है तो इनिशियली पेशेंट्स को लिक्विड्स लेना होता है, हल्की डाइट्स लेनी होती है, कम स्पाइसी फूड्स लेना होता है और उसके बाद धीरे धीरे जो है वो उसको नॉर्मल खाना ले सकता है। बहुत तेज़ चबाने वाली लाइक नॉनवेज है, मटन है, ये सब चीज़ें नहीं ले। फल फ्रूट्स में सब कुछ ले सकता है, जूस वगैरह सब कुछ ले सकते हैं, कर्ड, छाछ, लस्सी सब कुछ ले सकता है। दोस्तों हमें देखने को मिलता है कि बहुत बार पेशेंट जो है सात दिन तक बिस्किट और मिल्क ही लेता रहता है या दलिया खिचड़ी खाता रहता है। गांव में ये होता है कि कान पे प्रेशर, दोस्तों ऐसा नहीं है आपको, क्योंकि अपने को अच्छी डाइट अपने के टिश्यू की हीलिंग के लिए ज़रूरी है, इसलिए आपको सब कुछ खाना चाहिए। आपको खट्टी चीज़ है वो भी खा खाना चाहिए, क्योंकि उसमें विटामिन सी होता है जिससे अपना जो वुंड होता है, जो इंसिजन साइट होती है, उसकी हीलिंग फास्ट होता है। ऐसा नहीं है कि खट्टी चीज़ नहीं खाना, क्योंकि बहुत सारे मिथ हैं, बट आपको मेडिसिन आपकी प्रॉपर लेनी है। आ, इसके बाद जो है आपका जो ड्रेसिंग के रिगार्डिंग जो है आपका जो केयर है वो आपको करनी है, खान पान का ध्यान रखना है, क्या नहीं करना। दोस्तों ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। ईयर सर्जरी या कोई भी सर्जरी के बाद पहली बात, आप अगर स्मोकिंग करते हैं तो वो आपको नहीं करना।
दूसरा, आपको जो है वो अल्कोहल का सेवन वो आपको नहीं करना, क्योंकि स्मोकिंग और अल्कोहल से दोनों से आपकी जो हीलिंग है टिश्यू की, जो आपका घाव भरने की जो दर है वो कम हो जाती है। इसलिए आपको स्मोकिंग है, आपको जो है वो इसके अलावा जो आपको जो है ये अल्कोहल है ये आपको नहीं लेना है। दोस्तों, अगर आपको कोई एंटी हाइपरटेंसिव मेडिकेशंस चल रही है, आपको कोई इससे प्रीवियस कोई कंटिन्यू मेडिसिन्स है, वो डॉक्टर की सलाह के अनुसार वो कंटिन्यू लेनी चाहिए। कुछ मेडिसिन अगर आपको जैसे एस्प्रिन और इस टाइप की चल रही हैं वो आपको स्टॉप कर देनी होती हैं। ये सारी जो है सलाह है आपको ऑपरेशन से पहले अपने डॉक्टर से कर लेनी चाहिए। दोस्तों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, आपका ऑपरेशन का जो उद्देश्य है, जैसे बहुत बार आपका उद्देश्य ये है कि मेरे को मेरी सर्जरी, मेरे को आर्मी में अनफिट कर दिया, इसके बाद मेरे को जो है आर्मी में जो है कब जा सकता हूँ ऑपरेशन के बाद। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि जैसे आज अपन ने सर्जरी की और ड्रेसिंग खुलते ही आप आर्मी में मेडिकल या उसके लिए चेकअप के लिए जा सकते हैं। दोस्तों, जो अपना ईयर है उसमें जो अपना पर्दा लगाते हैं, जो ग्राफ्ट लगाते हैं, उसको at least one month 25 to 30 days complete उसके हीलिंग और मेडिकल के लायक होने में लगता है। तो एटलीस्ट आप एक महीने का आपको मार्जिन्स उसके लिए लेके चलना चाहिए कि एक महीने बाद जो है आप जो है मेडिकल के लिए जा सकते हैं। बट अगर आप एक एग्जीक्यूटिव हैं, रूटीन में घर में आपका जो काम है वो सब कुछ कर सकते हैं। फीमेल जो है कपड़े धोना है, काम करना है, वजन उठाना है, छोटा आपको जो है वो सब कुछ रूटीन घर के काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ईयर सर्जरी के बाद सेवन डेज़ तक आपको बेड पे लेटा है, जो भी आपकी कन्वीनियंस है उसके बाद। सो दोस्तों, ये जो सावधानियां हैं, ये जो परहेज हैं, जो आपको ईयर सर्जरी के रिगार्डिंग अगर आप यूज लेते हैं तो और सर्जरी की सक्सेस रेट बढ़ती है। So I hope that these all information is useful for you. You can share with your friends, family and colleague just to create awareness about this post operative care for the ear surgery. Thank you.